वक्तों खुंजी डूमनी गावे आल बेताल एस कहावत नूं सच कर दखायाए गर्दास मानने अतियोदे नमें गीतने एक किमें आज दी सवादे बेच यू विचारांगे वाईगरुजी का खाल सा वाईगरुजी कीफते मैं हां गुर्तेच सिंग तुसी देखरेयों कौमी अवाज दर्शकों स्याने दास्ते ने कि देश पंजाव दे किसे शैर दे वेच डूमनी ने पाव की गौन वाडी में गौन जाना से जो दो डूमनी ने पता लगा कि ओ समय से नहीं पहुंच सकती ते उन्हें पजणा शुरू करता पाज़दी पाज़दी डूमनी साहो साही हो जान दी साहो साही हुंदी होई डूमनी नरदा आरत समय तों काफी देरी न पहुंचती है पर पॉंचन सारी डूमनी गौना शुरू करन दिये। साहो साही होए डूमनी बेताली गई जान दिये। पाव कियो दिताल नहीं मिल दिये। उस वक्त उत्थे बैठे किसे स्याने मनोखने इत्थों ही एक हावत कड़ी होनी हैं कड़ी है कि वक्तों खुंजी दूमनी गावे आल बेताली यो कोज होना गर्दास मान कर रहे आएं समय वेच आपनी गलतियोंने नहीं मननी ते होना हंकार देवेचो ताल बेताली गई जान दाएं गल सुनों पंजाबी दोस्तों देवेच उना ही लोकानूं दोशी ठहरावन दी एक सफल कोशिश कीती है जिन्ना ने गर्दास माननूं पाव की एस नूं कनेड़ाले शो देवेच शीशा दखाया सी ते ओ गर्दास मानने ओथे ही उना नूं गाल करड़ी सी गाल करड़ी सी गाल करड़न तो बाद चंगा सी के गर्दास मान माफी मंग लेंदा पर गर्दास मान उल्टा उस तो बाद होर हंकार दया गया ते ए एजड़ा गीता एभी उसे ही हंकार दा प्रगटावाए एक आपा जिक्र जरूर करना चाहने है कि एजडे नौजवान सी एक गर्दासमान दा एस करके विरोध कर रहे सी कि गर्दासमान ने हिंदी नूँ पूरे पार दे वेच मुक बोली लाने जान दी उदी प्रोड ता कीती सी उनना नौजवाना दे वेच्च सवतो बाद जो चर्चा दे वेच्च रहा सी चेरा ओसी चर्णजीत सिंग सुझों। चर्णजीत सिंग सुझों कोई खुरूदी नौजवान ना होके एक बहुती गंबीर लेखक ते टॉप दा फोटवाल खडारी ते सेख एक्टिवेस्ट ह गर्दासमान दे एस गीत दा जुआव चर्णजी सिंग सुझों वी कावरूर ची दता। अखीर दे उत्ते आप पता अडनाड ओ सांजा भी करांगे। गर्दासमान दे गीत दे वारे बेजल सत्ना दे उत्ते आजकल काफी चार्चा शुड़ी होई है। एक लेक्त में तो अडनाड सांजी कर रहे हैं। ये लेक्त साधे मेत्र हर्मीद सेंग फते ने लिखी है। हर्मीद सेंग चेंतन करनाड नौजवान ने ते गर्दासमान दे लेखनी दे बावत जड़ी दे गीत ने उपहला भी कुछ आर्टिकल लेख चुके ने, शायद तुसी ओ आर्टिकल पड़े होई। हर्मीद सेंग लेख दे ने कि जेवें गर्दासमान ने अपने स्टेंड ते जड़ फड़ी है, उनू देखके लगदा ने कि ओ मरजाने वाले लकवनू असल दे वेच जेंग रहाए। ओ तां सदीवी स्याने वांग वेहा आरकार रहाए। लगदा है कि सारे रोले च कुछ होर ऐसा वपर गया कि जेसने मान सहेवनू सैज नी होन दता। असल च एक हुंदा है असल फकीर ते एक हुंदे ने जो फकीरी दा दावा कर देने। कुछ गुणादे बावजूद ओ बहुत ऐसे मायावी खल जगणाच फसे हुंदेने कि फकीरी अंदरों अपजीदी नहीं है। फकीरी दियां गल्लां सेख लेंदेने पर मैं उमें ही मजूद रहेंदी है। हाँ पाव गल्वात वेश पूशा फकीरां वाली दखाई जान दी है पर असल च फकीर होना अपने आपनू मारना है। असल च मर जाना बाणना है। फकीरां वाली कलाकारी वदिया एक परमच चल रही सी पर ओश शो पाव की कनेडाले शो देवेच सब परदे डिग पे। रूदा मेकप उतर गया ते सामने खिजे जे बंदे दी तिस्वीर उगड़ाई जेडी की असल तिस्वीर सी। शायद एही गल वद तंग करन डईया। हर्मीत सिंग दी लखत दी लड़ी दे वेची असी सिख नौजवान जिस्वीर सिंग दी एक कावरचनातों अड़नाड संजी कर रहे हैं। जो गरदास मान जुआव है। जिस्वीर सिंग लखते ने, गल सुनी मान मर जानेया कुछ लेंदा सोच विचार, बिन सुचे समझे कड़ता एक गीत को पता बार। जिन कई दहा के सुनेया, तेनु दिलों कीता पयार, क्यों उन्ना विच्चों परखदैं, दुश्मन बेली यार। जिन गलती तेना टोकेया, करें उन्ना दी जैकार, सब सिख सजाए गुरां दे, एजतां दे, पैरे दार। जो पला मंगन सरबत दा, पुचडाने दिते मार, तेनु समझ के में कुछ आमदी, सब पुलसीये तेरे यार। तेरा अंदर मुर्दा हो गया, होम में होई अपार, हाकम दी बोली बास ते, मां बोली च कड़ें गार। पड़ा चेर होके विच आठके आ, दिल रोया जारू जार, फिर अतरू नारे बन गए, मजलस दे विच कार। तेनु एउना गुसा आमदा, मुँ एउना निकल दी गार, जे तुं सचियों होंदा अंदरों, जो बन दा रहना बार। उथे कुफर टकेना रहम दे, जिथे सत शिरी अकाल। अवह होना कीरद्यते, आपना तो हड़ना चर्ण जीत सिंग सुजोंने की जवावताय गरदास माननू, ओ संजय कर दें। चर्ण जीत सिंग सुजों का वरूपदे वेचे अपने दित्ते जवावदे वेचे लह दें। गल सुनों गदारों पंजावदें। कुझ लेंदे सोच विचार, अपनी माबोली नू विसार के क्यों करदे पिटते वार। खुद गरज लोकानू पुल जानदा अपनी माबोली दा प्यार, जीडे माबोली नू शड के करदे मासी दा सतकार। उन्हा माबोली दे गदारानू पैंदी रहेगी सदा फिटकार। चलो अच्छा होया पर्क लेया जीडे बने सी नंबरदार। की फैदा होन पिश्टाउन दा जिदों पैगया सब नडवैर गुड़ी सदा चड़ी रहेगी उन्हा दे जीडे माबोली दे पैरे दार। चर्ण जीत सिंग सुझो वरगे रैंगे माबोली दे सेवादार। हंकार्च अन्य होय कलाकार्णू स्टेज उत्तों देन गे उतार। बोले सो निहाल सत शिरी अकाल चर्ण जीत सिंग सुझो। सो दर्शको अगे एहे दिबेट या जिडी जापके दे कि एहे चर्चागी किन्निक जावेगी एतां रब्भी जानदा। पर ऐस वक्त यई लगदा कि गरदाश मान एक बार फिर वक्तों खुंज गया ये अते इस वक्तों खुंजे होय करदाश मान नूं फिर кदे मौका मिलेगा जा मिलेगा एदि बारे कुझे के नहीं सागदे। देव जी ये थे आ गया वाईग्रू जी का खालसा वाईग्रू जी की पते नमबर फाइब कुनेक्ट रोड प्रुगनीना पालमेर्स रोड अते धहर्टी ज रोड दे कारनर दे उते सेंक स्वीट्स पंचाबी रेस्टोरेंट वीजा एड इमिग्रेशन एंड एडुकेशन इन एशोशियेशन विद जौल लॉयर्स इमिग्रेशन एडुकेशन अते कोटनार स्बांदत हर तरह दे केस बड़ी तसली न डील कर दे मेलबून सीटी ओफिस 1414 वटा 503 लिटल कॉलन स्ट्रीट मेलबून स्प्रेंग्वेल ओफिस लेवल वन दो सो बान में स्प्रेंग्वेल रोड स्प्रेंग्वेल ओनलाइन अपॉइंट्मेंट लई पॉल करोड 010 97 84 85 वीजा एड इमिग्रेशन एंड एडुकेशन कर पेंट करवोना चौन देओ तम मेरी सलाम नो पाबला पेंटिंग्स तो करवाओ बड़ा ही कमाल दा कम करदेने इंटिरियर, एक्स्टिरियर, फीचर वाल्स, वाल्पेपर्स, फ्लोर पेंट अत्य रूफ पेंट सारा ही कम बड़े ही जाइस प्राइस देओते करणगे फ्री क्वोट लेए आज जी कॉल करो सुख्विंदर सिंग नू सिफर चार सो तेरां तिन सोई काट एक्सो ठतर 0413-361-178 पाबला पेंटेंग्स